Hello Friends, अगर आपके स्किन बहुती ज़्यादा डल हो गई है, ग्लो नहीं कर रही है, पैची हो गई है और उस पर दाग धबे भी आ गए हैं, पिमपल्स की वज़े से और भी ज़्यादा प्राप्लम्स आ गई हैं, विंटर्स की वज़े से और भी ज़्यादा ड्राइ हो गई हैं तो कैसे उसको ग्लोई पिंक और सॉफ्ट बनाएं तो इससे पहले भी मैंने एक वीडियो बनाई है लेकिन ये हमारी है ड्राइनेस पर और हमारी जो स्क्रब होता है उसका क्या फायदा होता है उसे हम क्यों यूज करें कैसे यूज करें तो यहाँ पर मैं एक बड़िया सा स् हल्दी अगर आपकी एसकिन सेंसिटिव है तो आप हल्दी को छोड़ सकते हैं अगर आपको सूट नहीं करती है तो आप इसकी जगाइच चन्दन पाओडर डाल सकते हैं और यहाँ पर मैंने लिए हणी हनी हैणी आपको पता है अन्टि बैक्டिरियल होता है antiseptic होता है और skin को बहुत ही hydrate करता है अंदर से musurize करता है तो इसको डालना बहुत जरूरी है और skin को clear बनाता है यहाँ पर मैंने लिया है चावल, चावल का आटा आटा बिल्कुल नहीं है, यह दरदरा पिसा हुआ है यह देखिए, यह सूजी की तरह है और हमें अपनी skin को जो dryness है उसको हटाने के लिए जो हमारी skin पर आपने देखा होगा फ्लैक्स से लग जाते हैं जो पर्त सी लगने लगती हैं बहुत ही जादा अलग-अलग सी पर्ते आ जाती है जिसकी वज़ए से आपकी skin glow नहीं कर पाती है shine नहीं कर पाती है और उसकी जो नमी है वो चली जाती है oil भी नहीं होता है जिसकी वज़ए से बहुत जादा skin dryness लगने लगती है तो उसको हमारी skin को ये सारे जो ingredients मैंने add किये हैं वो अच्छे से हटा देते हैं उसको हमें skin पर अच्छे से रगड़ना है और उससे इसको scrub करना है रगड़ने का मतलब ये नहीं है कि ऐसे रगड़ने की skin लाल हो जाए या skin और भी जादा हमारी फटने लगे हमें skin को बहुत ही soft तरीके से रगड़ना है इसको हमें कैसे use करना है हमें हफ़ते में इसको सिर्फ एक बार use करना है और हमेशा scrub को हमें रात में use करना है अगर आपको एकदम glassy skin चाहिए एकदम shiny skin चाहिए तो हमें इसको रात में लगाना है अच्छे से scrub करना है और face wash करना है scrub कितने time के लिए करना है सिर्फ आप 30 seconds से एक मिनट तक ही scrub कर सकते है थोड़ी देल लगा कर इसको छोड़ दीजिए उसके बाद में रगड़ कर आप इसको उतार दीजिए आपको बहुत ज़्यादा tight हाथों से नहीं रगड़ना है softly ही रगड़ना है उसके बाद में आप देखेंगे कि आपकी skin एकदम glow करने लगेगी इसके चमकने लगेगी इसके साथ साथ इसके पर जो pigment होगा या जो pimples के scars के दाग धबे जो निशान होंगे वो भी हलके हो जाएंगे तो वीडियो आपको कैसी लगी अच्छी लगी तो इसे like share कीजिए कॉमेंट्स में बताएए चलते हैं बाबाई